Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet, worksheet नंबर 68। और ये worksheet है class 10 के बच्चों के लिए, जिसमें हम लोग सामाजिक विज्ञान इतिहास के पाठ को पढ़ रहे हैं। और यह यूरोप में राष्ट्रवाद की पुनरावृत्ति है, यह इसका रिवीजन है, और जिसमें कि 10 प्रश्न दिए गए हैं और दसों प्रश्न आज बहुत ही आसान हैं और बहुत सारे तो ए-, एक नंबर वाले ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी हैं। तो इसमें पहला प्रश्न दिया गया है कि नेपोलियन युद्धों के दौरान हुए बदलावों को खत्म करना किस संधि का उद्देश्य था। और दूसरा प्रश्न है, किसने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। फिर किस संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता दी। प्रश्न 4 है, सत्य और असत्य बताइए। गैरीबाल्डी ने लाल कुर्ती नामक सेना तैयार की। इसके बाद है, अ, प्रश्न 5, यह, अ, संकल्पना और प्राकथन वाला प्रश्न है। तो इसमें दो प्राकथन दिए गए हैं, संकल्पना स और दूसरा कारण क। कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ संकल्पना स है, 1848 के बाद यूरोप में राष्ट्रवाद का जनतंत्र और क्रांति से अलगाव होने लगा। और कारण क है, राष्ट्रवादी भावनाएं मध्य वर्ग में काफी तीव्र गति से विकसित हो रही थी। इसके बाद प्रश्न 6 है, रेखांकित शब्दों को सही करके वाक्य को लिखिए। काबूर को जर्मनी का बिस्मार्क समझा जाता है। और प्रश्न 7 है, सही मिलान की पहचान कीजिए। Bismarck Italy, Mazzini Germany, Cavour Britain, Metternich Austria. प्रश्न 8 है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन इटली के एकीकरण के विषय में संबंधित नहीं है। और प्रश्न 9 है, निम्नलिखित चित्र की पहचान कीजिए। ये चित्र काफ़ी महत्वपूर्ण है और हमारे चैप्टर में इस चित्र पर बहुत बड़ी चर्चा की गई है, तो आप इस चित्र की पहचान करेंगे। और फिर प्रश्न 10 है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। डैश ने जर्मनी के एकीकरण के लिए रक्त तथा लौह की नीति अपनाई। और अंत में आपके लिए कोविड के संदर्भ में उचित व्यवहार संबंधी संदेश है, कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध जंग में सुरक्षित रहने के लिए मास्क पहने। तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। प्रश्न 1 है, नो-, नेपोलियन युद्ध के दौरान हुए बदलावों को खत्म करना किस संधि का उद्देश्य था? तो इसका उत्तर है वियना संधि 1815। वियना संधि हुई थी 1815 में। तो इसी संधि का उद्देश्य था कि नेपोलियन युद्ध के दौरान जो बदलाव हुए थे उसको खत्म किया जाए। उसके बाद प्रश्न 2 है, किसने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को जुकाम हो जाता है। तो ये कहने वाले थे ऑस्ट्रिया के चांसलर मेटरनिख, ऑस्ट्रिया के चांसलर। उसके बाद है प्रश्न तीन, किस संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता दी? तो इसका उत्तर है 1832 की कुस्तुनतुनिया की संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता दी। उसका प्रश्न चार है, सत्य और असत्य बताइए। गैरीबाल्डी ने लाल कुर्ती नामक सेना तैयार की, ये सत्य है। गैरीबाल्डी ने ही लाल कुर्ती नामक सेना तैयार की थी, जिससे कि वो प्रसिद्ध हुआ था और उसकी लाल कुर्ती सेना इतिहास में काफ़ी प्रसिद्ध भी है, तो इसलिए यह कथन सत्य है। और प्रश्न पाँच है संकल्पना वाला और कारण वाला कि नीचे दिए गए प्रश्न में दो प्राकथन दिए गए हैं, एक संकल्पना और दूसरा कारण। कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ है संकल्पना स, 1848 के बाद यूरोप में राष्ट्रवाद का जनतंत्र और क्रांति से अलगाव होने लगा। और कारण क है राष्ट्रवादी भावना मध्य वर्ग में काफी तीव्र गति से विकसित हुई। तो इसका उत्तर है ए, संकल्पना तथा कारण दोनों सही है। कारण क संकल्पना स की सही व्याख्या करता है। और उसके बाद है प्रश्न छह। प्रश्न छह है कि रेखांकित शब्दों को सही करके वाक्य को लिखिए। काबूर को जर्मनी का बिस्मार्क कहा कहा जाता है, तो इसका उत्तर है काबूर को इटली का बिस्मार्क कहा जाता है, क्योंकि काबूर ने इटली का एकीकरण किया था, इसीलिए काबूर को इटली का बिस्मार्क कहा जाता है। इसके बाद है प्रश्न सात, सही मिलान की पहचान कीजिए। तो उसमें सिर्फ डी सही है, बाकी के तीनों मिलान गलत हैं, इसलिए इसका उत्तर डी होगा। और इसके बाद है प्रश्न आठ, निम्नलिखित में से कौन सा कथन इटली के एकीकरण के विषय में संबंधित नहीं है? तो इसमें डी जो है यह इटली के एकीकरण के विषय में संबंधित नहीं है। डी यह है कि ऑटोवन बिस्मार्क इटली के एकीकरण का सूत्रधार था, ये गलत है। इटली के एकीकरण का सूत्रधार पहले के प्रश्न में आ चुका है, काबूर इटली के एकीकरण का सूत्रधार था। और प्रश्न नौ है कि निम्नलिखित चित्र की पहचान कीजिए। आपने एक चित्र देखा है और वह चित्र काफ़ी पॉपुलर थी उस समय। तो यह दी गई तस्वीर जर्मनी के नारी रूपक जर्मेनिया की है। जर्मनी में एक नारी के रूप की कल्पना की गई थी और यह कल्पना की ही तस्वीर है और इसका नाम जर्मेनिया था। फिर है प्रश्न दस, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो इसका उत्तर है बिस्मार्क ने जर्मनी के एकीकरण के लिए रक्त तथा लौह की नीति अपनाई।
यही खाली जगह था यहाँ पर, तो हम सभी जानते भी हैं कि बिस्मार्क ने ही जर्मनी का एकीकरण किया था और काफ़ी कड़े प्रावधान उसने किए थे जर्मनी के एकीकरण करने के लिए। तो बच्चों ये थी हमारी आज की worksheet और आज की worksheet कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.